ये कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे एक दिन वो दौनो गाउं से थोड़ा दूर निकल गये और खेलते खेलते उनमें से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला, वो एक भूए में गिर गया, गिर गया और जोर जो उसे चीखने चिताने लग गया, तुझ उसको तैरना नहीं आता, अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आसपास में और अपने दोस्त को बोला कि पकड़ ले इसको, उसके दोस्त ने पकड़ा, और वो अपनी पूरी ताहत लगा करके पागलों की तरह उसको खीचने लगा, खीचतारा, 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 अपनी पूरी जान लगा दी उसने, छोटे चे साल के, और तस साल के बच्चे उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था, खीष तरा खीष तरा और तब तक नहीं रुका, जब तक उसने अपने दोस्त को बचा नहीं लिए, जब तक वो बाद नहीं लिए, अब यहां तक तो ठीक था, यहां तक तो यह कहानी समझ आती है, लेकिन हुआ क्या, कि जैसे ही यह दो बच्चे, जब दोनों एक हो गए, जब भार आए और आकर के गले मिल रहे, रो रहे, और खुश हो रहे, एक तरफ से उनको डर भी लग रहा था, दर था कि अब गाउं जाएंगे तो बहुत बिटाई होगी, जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और यह सब पाल्टी, पानी से भरी हुई, वो उठा सके, तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है, लेकिन एक आदमी था उस गाउं में, उसने विश्वास कर लिया, उनको सब रहीम चाचा कहते थे, उस गाउं के सबसे समझदार मुजूर्गों और सब को लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं, अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई नो कोई बात होगी, कोई नो कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं, और फिस सारे गाउं वाले इखटे हो करके उनके पास में गए, और जा गर के बोले कि देखो उसने बाल्टी को पकड़ा, उसने रसी को खीचा और अपने दोस्तों बचा लिया, तो आपको बता तो है उसने कैसे किया, बच्चा बता तो रहा है, इसमें मैं क्या बता हूँ, तो सारे गाउंवाले उनकी शकल देख रहे हैं, फिर कुछ देर बाद वो बोले, कि सवाल ये नहीं है, कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर बाया, सवाल ये है, कि वो ये क्यों कर बाया, कि उसके अंदर इतनी दागत कहां से आई, और बोले, इसका सिर्फ एक जवाब है, सिर्फ एक, कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया, उस ताइम पे, उस जगे पर दूर द कोई नहीं था, कोई नहीं, यहां तक की, वो खुद भी नहीं, वो खुद भी नहीं झाल